केंद्र की मोदी सरकार ने बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री कर्पूरी ठाकुर को भारत रत्न दिए जाने का बड़ा ऐलान किया है। इस संबंध में राष्ट्रपति भवन की ओर से बयान जारी कर ये जानकारियाँ दी गई है। राष्ट्रपति भवन की ओर से जारी बयान में कहा गया है कि भारत सरकार को बताते हुए बहुत ही गर्व हो रहा है कि देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान दिवंगत कर्पूरी ठाकुर को दिया जा रहा है। वह भारतीय राजनीति में सामाजिक न्याय के पुरोधा और एक प्रेरणादायक शख्सियत थे। यह सम्मान समाज के वंचित वर्ग के उत्थान में कर्पूरी ठाकुर के जीवन भर के योगदान और सामाजिक न्याय के प्रति उनके अथक प्रयासों को श्रद्धांजलि है। कर्पूरी ठाकुर को बुधवार को होने वाली सौवीं जयंती से पहले उन्हें मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित किए जाने का ऐलान किया गया है। जनता दल यूनाइटेड जेडीयू ने कर्पूरी ठाकुर को भारत रत्न दिए जाने की मांग की थी। इस ऐलान के बाद जेडीयू ने मोदी सरकार का आभार जताया है। आपको बता दें कि कर्पूरी ठाकुर का जन्म 24 जनवरी 1924 को समस्तीपुर के पिंतोझिया गाँव में हुआ था। उनका निधन 17 फरवरी 1988 को हुआ। वे बिहार के पहले और गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री थे। उन्होंने पहली बार उन्नीस सौ बावन में विधानसभा का चुनाव जीता। सबसे पहले खास बात यह रही कि 1904 में सिर्फ एक व्यक्ति मैट्रिक पास था। 1934 में दो और 1940 में पाँच लोग मैट्रिक पास हुए थे। इनमें एक कर्पूरी ठाकुर भी शामिल थे। वे ऑस्ट्रिया जाने वाले डेलीगेशन में चुने गए। कर्पूरी ठाकुर को बिहार के सामाजिक न्याय का मसीहा माना जाता है। उन्होंने कई ऐसे फैसले लिए जो न केवल बिहार में बल्कि देश में भी मिसाल बने। देश में पहले सबसे उन्होंने पिछड़ा वर्ग को आरक्षण दिया, पढ़ाई में अंग्रेजी की अनिवार्यता को समाप्त किया। इसके साथ ही उन्होंने मैट्रिक तक की पढ़ाई को भी मुफ्त कर दिया था। कर्पूरी ठाकुर को भारत रत्न से सम्मानित करने पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने खुशी व्यक्त की है। उन्होंने सोशल मीडिया एक्स पर पोस्ट किया है। उन्होंने कहा कि मुझे खुशी है कि भारत सरकार ने सामाजिक न्याय के प्रकाश स्तंभ महान जननायक कर्पूरी ठाकुर जी को भारत रत्न देने का फैसला किया है और वह भी ऐसे समय में जब हम उनकी जन्म शताब्दी मना रहे हैं।